दोस्तों, बहुत दिनों से इस बात की प्रतीक्षा हो रही थी कि सीबीएसई क्लास नौवीं और ग्यारहवीं के लिए रजिस्ट्रेशन कब शुरू करेगी। तो आज 8 दिसंबर 2021 को सीबीएसई ने ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और अब क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ का रजिस्ट्रेशन शुरू होगा। ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अब इसी डाटा से क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का लिस्ट ऑफ कैंडिडेट तैयार होता है। तो इस रजिस्ट्रेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हम समझ लेते हैं ताकि बच्चों को रजिस्ट्रेशन कराने में और टीचर्स को रजिस्ट्रेशन करने में आसानी होगी। तो ये बच्चों के साथ-साथ जो क्लास टीचर्स हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है और स्कूल के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं क्या है खास बात इस नोटिफिकेशन में रजिस्ट्रेशन के बारे में। सबसे पहली बात तो यही कही गई है कि देखिए, the process of registration shall start from 15/12/2021 Wednesday. Registration का जो काम है ये 15 दिसंबर 2021 बुधवार से शुरू होगा और इसका जो लिंक है ये www.cbse.nic.in पर उपलब्ध होगा। तो रजिस्ट्रेशन डेट पता लग गया आपने को। आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि only those students shall be allowed to appear for class 10-12 board examination for 2022-23 whose name would be submitted through the online process of registration explained in the circular. जिन बच्चों का सर्कुलर इस बार, जिन बच्चों का रजिस्ट्रेशन होगा क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के, उन्हीं को 2022 और 23 में क्लास 10 और 12 के बोर्ड एग्जामिनेशन में बैठने दिया जाएगा। इसीलिए ये उन सभी बच्चों की जिम्मेदारी है जो क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ में है, वो ये इंश्योर करें कि उनका रजिस्ट्रेशन टाइम पर जरूर हो जाए। साथ में एक ये भी इंपॉर्टेंट बात कही गई है, देखिए पॉइंट नंबर 3 है डी कि students are regularly attending the classes in your school. ये विद्यालय के प्रधानाध्यापक को ध्यान रखना होता है कि सिर्फ उन्हीं बच्चों का रजिस्ट्रेशन किया जाए जो लगातार रेगुलर बेसिस पे स्कूल आ रहे हैं, यानी कि स्कूल से गायब नहीं हो रहे हैं। ये बच्चों को ध्यान रखने की जरूरत है।
और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एफिलिएशन बाय लॉ में भी आता है और एग्जामिनेशन बाय लॉ में भी आता है, वो ये कहता है कि no affiliated school shall present the candidate to the board examination who are on its roll but have not attended the school regularly and do not meet the requirement of minimum attendance for appearance in the board examination. यानी कि यदि किसी बच्चे का नाम स्कूल में लिखा तो हुआ है लेकिन वो बिल्कुल भी स्कूल नहीं आता रेगुलरली, गायब हो जाता है, बीच में एब्सेंट रहता है, कभी आ जाता है और कभी छुट्टी कर लेता है अपनी मर्जी से। और एक मिनिमम अटेंडेंस की रिक्वायरमेंट होती है कि 75% आपका अटेंडेंस पूरे साल भर में जरूर होना चाहिए स्कूल में। अगर वो नहीं होता तो उस बच्चे का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, और अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो बच्चा 2022-23 में बोर्ड एग्जाम में नहीं बैठ पाएगा। इसलिए सभी बच्चे इस बात को इंश्योर कर लें, ये बहुत जरूरी है। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है वो टीचर्स के लिए है, और पॉइंट नंबर 10 देखिए, ये कहता है कि only those TGTs PGTs who are teaching class 9 to 11 and 11 12 respectively should be shown as TGT PGT to ensure appointment of eligible evaluators for quality evaluation. Registration के साथ ही टीजीटी और पीजीटीज का भी डिटेल अपलोड होता है, क्योंकि क्लास 10वीं और 12वीं का जो बोर्ड होता है वहां कॉपी चेकिंग के लिए, इवैल्यूएशन के लिए इन्हीं टीचर्स को पिक किया जाता है। इसीलिए जितने भी टीजीटी और पीजीटी हैं ये इंश्योर कर लें कि उनका नाम ओएसिस पोर्टल पर जरूर अपलोड हो जाए, ताकि इवैल्यूएशन के समय में उनका नाम इवैल्यूएशन के लिए जरूर आए। और पॉइंट नंबर 14 कहता है कि schools are requested to fill in full name of candidate, mother, father, guardian. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट टीचर्स, क्लास टीचर्स और एग्जामिनेशन इंचार्ज इस बात के ऊपर जरूर ध्यान दें कि बच्चों का जो नाम लिखा जाएगा, उनके माता-पिता का या गार्जियन का जो नाम लिखा जाएगा, उसमें शॉर्ट फॉर्म, एब्रीविएशन बिल्कुल भी अवॉइड किया जाए और सिर्फ फुल नेम लिखा जाए, पूरा पूरा नाम लिखा जाना चाहिए। और पिछले कुछ दिनों एक अफवाह उड़ी थी, आप लोगों को ध्यान होगा कि अब क्लास 9 और 11 का एग्जामिनेशन भी सीबीएसई करवाएगी। तो उसके बारे में बहुत ही क्लैरिटी के साथ पॉइंट नंबर 15 में कहा गया है कि सीबीएसई क्लास 9 और 11 का कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाएगी और क्लास और नाइन क्लास 9 और 11 के लिए जो एग्जाम्स होंगे वो इंटरनल एग्जाम होंगे और स्कूल में ही होंगे।
साथ ही पॉइंट नंबर 16 में कहा गया है कि इस बार चूंकि रेगुलर स्कूलें नहीं चली हैं, इसलिए स्कूलों को स्पोर्ट्स फी नहीं पे करना होगा और स्पोर्ट्स फी पे करने से इनको छूट दी गई है। इसका फायदा खास करके पब्लिक स्कूलों को होगा। पॉइंट नंबर 18 देखिए, ये कहता है कि school shall have to upload the photographs and signature of their bonafide student of class 9 and 11 registration before final submission. ये जरूर बच्चे इंश्योर कर लें कि फाइनल सबमिशन से पहले उनका फोटोग्राफ और उनका सिग्नेचर जरूर लिया जाता है और उसके बाद ही फाइनल सबमिशन होगा। अगर आपका फोटो नहीं है आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म के ऊपर या फिर अगर आपने सिग्नेचर नहीं किया है तो फिर इस बात की संभावना बढ़ जाएगी कि आपको बोर्ड एग्जाम देने में परेशानी पैदा होगी। आगे बढ़ते हैं और ये देखिए पॉइंट नंबर 20 में कहता है कि board has prescribed scheme of studies which is available on curriculum. ये लिंक दिया हुआ है C B S E academic dot nic dot in oblique term wise curriculum dash two zero two two. यहां पर मैं क्लास 9 के लिए, 11 के लिए, 10 के लिए और 12 के लिए सभी क्लासेस के लिए स्कीम ऑफ स्टडीज दी हुई हैं। किसी भी डाउट के कंडीशन में आप यहां से रेफर कर सकते हैं। और साथ ही ये भी एक चेतावनी दी गई है कि in accordance with the scheme of studies the board has prescribed list of valid or invalid combination of subjects. School should check the combination of subjects before filling in the subjects in LOC as per Annexure 4 and Annexure 5. यानी कि सीबीएसई ने एक लिस्ट बनाई है जिसमें वैलिड और इनवैलिड सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। तो फाइनलाइजेशन से पहले बच्चे ये जरूर देख लें कि उसके पास जो सब्जेक्ट्स जो उसके नाम के सामने लिखा गया है वो वैलिड कॉम्बिनेशन का होना चाहिए, इनवैलिड कॉम्बिनेशन का नहीं होना चाहिए। ये जरूरी है ताकि बाद की समस्याओं से बचा जा सके। और एक महत्वपूर्ण बात जो कही गई है स्कूलों के लिए वो पॉइंट नंबर 24 में है, जिसमें यह कहा गया है कि in earlier years schools were required to send the signed copy of finalized data of registered students of class 9 and 11 to concerned regional office. This practice has now been done away with. इसका मतलब ये हुआ कि एक बार जैसे ही डेटा आपके पोर्टल पर अपलोड हो जाता है और फाइनल हो जाता है, उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन की कोई भी हार्ड कॉपी सीबीएसई में भेजने की जरूरत नहीं है।
इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि जो भी डाटा कंप्यूटर में भरा जाए वो बहुत ही एक्यूरेट हो और बिल्कुल सही हो, क्योंकि पॉइंट नंबर 25 कहता है कि no window for correction in the uploaded data will be made available from this year onwards and uploading of correct data is the responsibility of school only. Data में करेक्शन के लिए कभी भी अब चांस नहीं मिलेगा। एक बार जो आपने डाटा भर दिया वो फाइनल हो गया। इसीलिए ये स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की गई है कि जो भी डाटा बच्चों का अपलोड किया जाए वो बिल्कुल सही डेटा हो और उसमें कोई भी गड़बड़ी ना हो। साथ ही as efforts for correct data, data सही जाए इसके लिए सीबीएसई कहती है कि school will not change any record of any student available with the school once his data has been submitted to CBSE on the registration portal. एक बार रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर फाइनल होने के बाद यदि कोई बच्चा ये कहता हुआ आता है कि जी मेरे नाम में गलती है या मेरे पिताजी के नाम में गलती है या माताजी के नाम में गलती है, ठीक कर दो, तो स्कूल इसे ठीक ना करे, क्योंकि एक बार जैसे ही डेटा सीबीएसई पोर्टल पर सबमिट हो जाता है उसके बाद अगर कुछ भी चेंज होना है तो ये अधिकार सिर्फ सीबीएसई का है। इसलिए बच्चे इस बात का ध्यान रखें कि जो भी डेटा उनका भरा जा रहा है और जो आगे जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। इस बात को इंश्योर कर लें सभी बच्चे, ये बहुत जरूरी है और उनके हित में है। और देखिए बच्चों को क्या करना है इसके बारे में एक पूरी लिस्ट दी गई है जिसका ध्यान बच्चों को रखना चाहिए, प्रॉपर तरीके से रजिस्ट्रेशन हो इसलिए। और क्या-क्या बातें कही गई हैं उसको सभी बच्चे नोट कर लें कि students must give the expanded name of self and father mother. अपने माताजी का, पिताजी का, गार्जियन का और अपना नाम का फुल एक्सपेंडेड फॉर्म देना चाहिए, शॉर्ट फॉर्म नहीं देना चाहिए, कोई एब्रीविएशन नहीं देना चाहिए। दूसरी बात कही गई है कि स्टूडेंट्स में check that their data is similar in all the documents like date of birth certificate, school record, Aadhaar card, passport. बच्चों को ये जरूर ध्यान रखना चाहिए कि जो भी डेटा दिया जा रहा है वो हर जगह सेम होना चाहिए। जैसे डेट ऑफ बर्थ, ये नहीं कि स्कूल के रिकॉर्ड में डेट ऑफ बर्थ कुछ और है और रजिस्ट्रेशन के समय कुछ और चला गया, ऐसा ना हो। जो डेट ऑफ बर्थ आपका एक्चुअल है, जो स्कूल के रिकॉर्ड में है, वही होना चाहिए आपके रजिस्ट्रेशन में भी। ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया।
एक बात यहां कही गई है, देखिए पॉइंट नंबर डी में कि the date of birth is as per date of birth certificate and as per school record. जो बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट बना है और जो उसके स्कूल में रिकॉर्ड में लिखा हुआ है वही डेट ऑफ बर्थ आपके रजिस्ट्रेशन में भी जाएगा। कोई बच्चा अगर आपसे बाद में कहता है कि जी देखो मेरा तो डेट ऑफ बर्थ ये नहीं है, मेरा तो कुछ और है, तो वो नहीं माना जाएगा। इसीलिए डेट ऑफ बर्थ आपके स्कूल रिकॉर्ड में जो होना चाहिए और जो आपके बर्थ सर्टिफिकेट में होना चाहिए वही फाइनल माना जाएगा। और ई पॉइंट कहता है कि student should describe their name in full. आपको अपना नाम पूरी तरह से क्लैरिटी के साथ फुल में लिखवाना चाहिए। और अगला पॉइंट कहता है कि no salutation shall be added to the name. चाहे आप अपना नाम लिखें, माताजी का नाम लिखें या पिताजी का नाम लिखें, उसके साथ श्री या श्रीमती या डॉक्टर, इस तरह से कोई भी सैल्यूटेशन लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ नाम लिखवाएं, क्योंकि नाम ही रिकॉर्ड होगा, सैल्यूटेशन रिकॉर्ड नहीं होगा। और साथ में यह भी कहा जाता है कि भाई spelling of name of student, mother, father, guardian is correct and admission and withdrawal register maintained by the school. ये स्कूल को ध्यान रखने की बात है और बच्चों को भी ध्यान रखने की बात है कि आपके एडमिशन और विड्रॉल रजिस्टर में जो नाम लिखा हुआ है स्टूडेंट का, मदर का या फादर का या गार्जियन का, वही नाम लिखा जाए और फुल में लिखा जाए, उसमें एब्रीविएशन बिल्कुल भी ना लिखा जाए और जो एडमिशन विड्रॉल रजिस्टर से इतर कोई भी नाम ना लिखा जाए, इस बात का ध्यान रखेंगे स्कूल। ये देखिए क्लास 9 और 11 के लिए जो सब्जेक्ट कोड यहाँ दिया हुआ है इसको अच्छी तरह समझ लें और इसी के हिसाब से रजिस्ट्रेशन हो, इस बात का ध्यान सब लोग रखें। जहां तक सिलेबस और स्कीम ऑफ स्टडीज का सवाल है तो फिर क्लास 10 के लिए भी और क्लास 12 के लिए भी ये C B S E academic dot net dot in पर टर्म वाइज करिकुलम डाला हुआ है, आप वहां से इसको देख सकते हैं कि आपका स्कीम ऑफ स्टडी क्या है, आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कौन से डिलीटेड चैप्टर्स हैं, ये सारी जानकारी आपको यहां से मिल जाएगी। अब आइए बहुत इंपॉर्टेंट बात जो फी की बात है कि फीस कितना लगेगा, तो ये आप देखिए विदाउट लेट फीस तीन सौ रुपए लगेगा, चाहे आप क्लास नाइन्थ में पढ़ते हैं चाहे क्लास इलेवेंथ में पढ़ते हैं, तीन सौ रुपए हर बच्चे को देना है। यहाँ पर S C, S T, O B C बच्चों के लिए कोई छूट नहीं है। और without late fees registration final करने की जो अंतिम तिथि है वो तीस बारह दो हजार इक्कीस है, यानी कि तीस पंद्रह दिसंबर को पोर्टल खुलेगा और तीस दिसंबर 2021 थर्सडे को बंद हो जाएगा। इसलिए यहां तक आपका रजिस्ट्रेशन जरूर हो जाना चाहिए, और अगर नहीं हो पाया तो फिर आपको लेट फीस लगेगी, और लेट फीस होगा दोनों ही क्लास के लिए, नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए तेईस सौ रुपए, और लेट फीस के साथ सात जनवरी 2022 तक रजिस्ट्रेशन किया जा सकेगा। यहां एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान देने योग्य ये है कि date of finalization of registration data is plus four days, यानी कि अगर आपने तीस बारह तक फाइनलाइज कर लिया है तो प्लस फोर डेज आपको और मिलेगा। यहां एक ध्यान देने वाली बात यह है कि ट्रेन इंडिया में जितने स्कूल्स हैं उनको ट्रेनिंग फी के तौर पे दस हजार रुपया देना है। ये देखिए, ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है इस संबंध में कि if students detail are entered and finalized on thirtieth December two zero two one, the school can pay the fee till third January two thousand two two without late fees. उसके बाद आपको लेट फीस लगेगा, यानी कि तीस बारह तक आपको किसी भी हालत में स्टूडेंट डाटा फाइनलाइज कर देना है सक्सेसफुली, और उसके बाद जहां तक चालान से फी पे करने का सवाल है तो उसके लिए आपको चार दिन और मिलते हैं। तो इन बातों का सभी जरूर ध्यान रखें और सभी बच्चे और सभी टीचर्स ये इंश्योर कर लें कि बच्चों का रजिस्ट्रेशन अच्छी तरह से हो जाता है। All the best.